नमस्कार प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है MD2 READER PUBLICATION। तो दोस्तों, इस वीडियो में आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी लेकर आया हूं। अब हरियाणा के युवाओं के लिए अच्छे दिन आने वाले हैं। विपक्ष की तरफ से प्रेशर कहिए या फिर चुनावी माहौल को देखते हुए सरकार का फैसला कहिए, कुछ भी कहिए, लेकिन अब फ्यूचर हरियाणा के युवाओं का ब्राइट मेरे को नज़र आ रहा है। इसके पीछे क्या कारण है? हरियाणा के युवाओं के लिए अच्छी खबर है। अब हरियाणा में नौकरी लेना पहले के मुकाबले 20 से 30% या कहिए 50% तक आसान हो गया है। क्यों हो गया है, इस वीडियो में डिटेल से आपको सारी चीज़ें मैं बताने जा रहा हूं। और दोस्तों साथ ही साथ बताऊंगा कि भी इसके पीछे रीजंस क्या हैं और ऑफिशियली नोटिस भी आपको दिखाऊंगा, ऑर्डर भी दिखाऊंगा जो जारी हो गए हैं। हरियाणा सरकार ने नोटिस जारी कर दिए हैं। किस वजह से मैं ऐसा बोल रहा हूं कि भाई हरियाणा में अब नौकरी पाना आसान हो गया है। हरियाणा के युवाओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, हरियाणा सरकार ने किया बड़ा फैसला, बड़ा बदलाव, जारी किए ऑर्डर और आदेश। तो दोस्तों, अगर चैनल पर नए आए हैं, हरियाणा से जुड़ी हुई जॉब और जॉब से जुड़ी रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Expected exam date, result date, expected cut off date आपको मैं समय समय पर अवेलेबल कराता रहता हूं। जो भी हरियाणा की नौकरियों पर कोर्ट केस है उनसे संबंधित वीडियो मैं प्रोवाइड कराता हूँ। और दोस्तों दो दिन बाद मैं कम्युनिटी टैब में ही पोस्ट डाल दूँ। दो दिन बाद हमारे चैनल पर प्रदीप सर आ रहे हैं। स्टेनो से संबंधित अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है, स्टेनो से, स्टेनो की भर्ती कब आएगी, क्या सिलेक्शन प्रोसेस होता है, मैं स्टेनो का कोर्स करना चाहता हूँ, कितनी फीस रहती है, मिनिमम कितना टाइम लगता है, सारी डिटेल आपको प्रदीप सर परसों जो दो दिन बाद हमारे चैनल पर आ रहे हैं। एग्जैक्ट टाइम और डेट मैं आपको कम्युनिटी टैब में डाल दूंगा, तो उस दिन के लिए आप तैयार रहें। अब बात कर लेते हैं आज की वीडियो को लेकर। देखिए दोस्तों, आप सभी जानते हैं जो हमारे दुष्यंत चौटाला जी हैं उन्होंने इस मैटर को उठाया था। हरियाणा के अंदर जो है वैकेंसी आई थी, एक भर्ती पूरी की गई थी हरियाणा सरकार के द्वारा, असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल और सिविल, कुल मिलाकर इसमें 107 वैकेंसी थी। इलेक्ट्रिकल की 75 थी, मैकेनिकल की 15 थी और सिविल की 17 थी। असिस्टेंट इंजीनियर इन HPU की ये वैकेंसी थी। ठीक है दोस्तों, इसमें HVPN, HPGCL और UHBVN और DHBVN सभी की मिलाकर ये एक कॉमन रिक्रूटमेंट हरियाणा सरकार के द्वारा की गई थी। इसमें हुआ क्या, कुल मिलाकर 107 आपकी वैकेंसी थी। इसमें इस भर्ती को जो हरियाणा सरकार को कैंसिल करना पड़ गया, क्योंकि इसमें दोस्तों जहां तक मेरे को सुनने में आया यही आया कि भाई जो अदर स्टेट के कैंडिडेट थे वो ज़्यादा लगे as compare to Haryana state government candidate या हरियाणा स्टेट गो हरियाणा स्टेट के कैंडिडेट के मुकाबले, जिससे क्या हुआ, युवाओं में रोष फैला, विपक्ष ने मुद्दे को उठाया और सरकार ने चुनावी जो है नुकसान को देखते हुए फैसला लिया कि हम इस भर्ती को रद्द कर रहे हैं, जिससे इलेक्शन के बाद ही ये भर्ती दोबारा होगी और नए रूल से ये भर्ती होगी, जिसमें माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी। उसके हवाले से अगर हम चलें तो अब आने वाले समय में हरियाणा के अंदर जो भर्तियां होंगी अदर स्टेट के लिए मैक्सिमम 5% का कोटा रह सकता है।
तो आप सभी के लिए गुड न्यूज़ यही आ रही है कि भी अब हरियाणा के अंदर अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं और अगर रेजिडेंस ऑफ हरियाणा है तो आपके 95% चांस हो जाते हैं जॉब लगने के लिए। अब पहले क्या था भाई, जो भी चाहे आप किसी भी स्टेट से अगर आपने हरियाणा के अंदर फॉर्म फिल किया है, अगर आप मेरिट में आते हैं तो आपका सिलेक्शन होता है 2%, 4%, 10, 20 कोई मतलब नहीं है, चाहे आप 100% के 100% अदर आप स्टेट से सेलेक्ट क्यों ना हो जाए। लेकिन अब आने वाले समय में इलेक्शन के तुरंत बाद ऐसा एक लॉ बना दिया जाएगा या फिर कुछ इस प्रकार से उसमें अध्यादेश लेकर आया जाएगा या इस प्रकार से कुछ रूल रेगुलेशन बनाए जाएंगे जिसमें आपका अदर स्टेट का 5% का कोटा रहेगा, 95% जॉब हरियाणा के युवाओं को इसमें मिलने वाली है। तो ये बहुत बड़ी एक गुड न्यूज़ खुशखबरी आप सभी के लिए आ रही है। आई होप वीडियो अच्छी लगी होगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें, शेयर कर दें। इस नोटिस को मैं आपको पढ़कर सुना देता हूं। Recruitment of assistant engineer electrical mechanical civil in Haryana power utility, reference Haryana power utility advertisement number आपका गेट 2019, डेट 27/6/2019, पब्लिश इन वेरियस न्यूज़पेपर, ये आप सभी जानते हैं। It is notified for the information of applicant candidates that these post have been withdrawn by the Haryana Power Utility and accordingly the same are hereby cancelled. Withdraw कर लिया गया वैकेंसी को और इनको कैंसिल कर दिया गया है। Thus no recruitment would be done in respect of this advertisement. The candidate who have applied against above post may make written request in the office of Deputy Secretary, room number 230, first floor, Shakti Bhavan, SVPNL, Sector 6, Panchkula for refund of application fee by clearly mentioning their application number, name of applicant, beneficiary bank account number, bank name, branch, IFSC code, along with proof of depositing the fee within 15 days from the date of publication of this notice. तो दोस्तों बहुत ही अच्छी ये न्यूज़ आपके लिए लेकर आया हूँ। आई होप अच्छी आपको लगी होगी। आज की इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। Keep watching, keep supporting your own YouTube channel MD2 Reader PUBLICATION. Thank you very much.